श्राद्ध पक्ष चल रहा है और हम चाहते हैं कि हम अपने पितरों को घर पे बनाया हुआ भोग उनको चढ़ाएं और बहुत सारी मिठाइयाँ हैं वैसे तो श्राद्ध पक्ष में बनने वाली, उन्हीं में से एक है इमरती। जी हाँ, इमरती हम बहुत चाव से उनको खिलाते हैं और ये स्पेशली श्राद्ध पक्ष में बहुत ज़्यादा मिलती हैं मार्केट में, तो क्यों ना इनको घर पे ही हम बना लें। तो यहाँ पे देखिए मैंने सवा कप उड़द दाल को भिगो दिया था। ये वाला मेजरिंग कप मैंने यूज़ किया है, आप कोई भी कटोरी यूज़ कर सकते हैं और जितनी आपको क्वांटिटी में बनाना है उतनी क्वांटिटी में आप बना सकते हो। तो तीन चार घंटे के लिए मैंने उड़द दाल को भिगो दिया। अब इसको पीसेंगे तो बहुत कम पानी हमें यूज़ करना है। सेकंड थिंग, एक जो सवा कप मैंने यूज़ किया था उड़द दाल लेने के लिए, तो उससे मेरी ना कम से कम सवा किलो के <laughs> बराबर जो इमरती हैं वो बनकर तैयार हुई हैं। तो आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना ना उतना ही बनाएं और बिल्कुल बारीक हमें जो उड़द दाल है उसको पीस लेना है। तो जो उड़द दाल है हमारी पिस गई है। अब हम क्या करेंगे, चाशनी बनाएंगे। तो सेम कप मैंने यूज़ किया है, यहाँ पे दो कप मैंने चीनी लिया, उसमें एक कप मैंने पानी डाला है और इसको अच्छे से हमें मेल्ट करना है और चलाते रहेंगे, अदरवाइज़ जो चीनी है वो तले में कैरमलाइज़ होना शुरू कर देगी। तो इसलिए इसको चलाकर फिर आप चाशनी बनाएं और चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हम नहीं बनाएंगे। तो अभी मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा फूड कलर। आप फूड कलर अगर अवॉइड करना चाहते हैं, नहीं डालना चाहते, तो आप केसर के धागे डाल दें और हल्की सी हल्दी डाल सकते हैं कलर देने के लिए, तो वो मार्केट वाला कलर आ जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको मिक्स कर देंगे। इसके साथ ही मैं डालूंगी इसमें इलायची का पाउडर, तो इससे हमारी इमरती में बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। तो ये बिल्कुल देखिए कलर जो है वो बिल्कुल रेडी है। अब हम चाशनी बनानी है, तो चाशनी जैसे कि मैंने बोला बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनानी है, लाइक एक तार जितना आप बना लो और जितना आपके उंगलियों पे ना ऐसे चिपचिपाहट लगनी चाहिए उतनी ही हमें गाढ़ी चाशनी बनानी है। उससे ज़्यादा गाढ़ी आप बनाओगे तो आपकी जो चाशनी है वो बाद में जैसे जैसे ठंडी होगी ना जमने लग जाएगी और इमरती जो हैं वो चाशनी नहीं पी पाएंगी और उनके ऊपर भी ना चीनी जैसी कोटिंग आ जाएगी। तो इसलिए चाशनी को थोड़ा पतला ही रखें ताकि इमरती के अंदर तक वो जा सके। और ये देखिए हमारी चाशनी जो है वो बिल्कुल रेडी हो गई है। तो बीच बीच में ऐसे चेक करते रहो आप कि एकदम पानी जैसी भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए, हल्की हल्की चिपचिपाहट आपको लगे, बस उतना ही आप इसे बनाओ और बस गैस फ्लेम बंद कर देंगे और इसको रख देंगे साइड में। अब हम क्या करेंगे, जो दाल हमने पीसी थी उसको हमें बहुत अच्छे से फेंटना है, मतलब इतना फेंटना है कि वो एकदम फ्लफ़ी सी हो जाए, फूल जाए। और इसको हम चेक करेंगे पानी में डाल के, तो एकदम डालते ही ये ऊपर आ जानी चाहिए, उतना हमें इसको फेंटना है। तो हाथों से मैं फेंटूंगी, पाँच से सात मिनट इसको लगे फेंटने में। और ये देखिए कितनी फूल गई है और कितना इसका टेक्सचर ही एकदम चेंज हो गया है। और ये देखो पानी में डालते ही ये एकदम तैर रही है।
तो ऐसा ही हमें चाहिए। अगर आपकी दाल हल्की पतली रह गई है तो आप इसमें थोड़ी सी ना मैदा मिला सकते हैं। एंड अगेन मैं थोड़ा सा फूड कलर इसमें भी डालूँगी और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो एकदम जैसे मार्केट में मिलती है ना, हलवाई बनाते हैं, वही कलर हमारा आएगा इमरती का और दिखने में बिल्कुल वैसी ही लगेंगी। तो अगर आपकी दाल पतली रह गई है तो इसमें एक दो चम्मच आप मैदा मिला दो और फिर इसको यूज़ कर सकते हो, तो अच्छे से ये निकल कर आएंगी। तो हमारी जो दाल है वो बिल्कुल रेडी है। अब हम क्या करेंगे, मैं ले रही हूँ यहाँ पे एक पाइपिंग बैग। तो आपके पास अगर पाइपिंग बैग नहीं है तो आप कोई भी पॉलीथीन ले सकते हो या दूध की जो थैली आती है ना वो आप यूज़ कर सकते हो। इसको मैंने ग्लास में डाल दिया और अभी जो दाल वाला मिक्सचर है वो इसमें मैं डालूंगी। देखिए दाल में हमने कुछ भी ऐड नहीं किया है, लाइक सोडा या फिर ऑयल कुछ हमने यूज़ नहीं किया है, ऐसे ही हम इसको बनाएंगे। तो ये दाल जो है देखिए कितना इसका एक टेक्सचर आप देख सकते हो, कुछ इस तरीके का ही होना चाहिए। और फिर हम क्या करेंगे, इसको पाइपिंग बैग को इस तरीके से ना पकड़ के और नीचे से हमें कट करना है। तो मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे मैं दो पाइपिंग बैग ले रही हूँ, दो पाइपिंग बैग में मैं इनको डालूंगी तो ये सिक्योर हो जाएगी। तो देखो नीचे है ना इसमें थोड़ा सा एयर आ गई है, तो जब हम इसको कट करेंगे ना तो वो निकल जाएगी। तो देखो मैंने सिक्योर करने के लिए इनको दो में डाल लिया और फिर हम इसका जो पाइपिंग बैग है इसमें छेद बनाएंगे। तो मैं, मैंने क्या किया, पहले थोड़ा सा ना छेद पतला रह गया था मेरा और जो फर्स्ट बैच बना वो थोड़ी पतली बनी, जैसे जलेबी बनती है ना वैसी बन गई। लेकिन बाद में मैंने थोड़ा सा छेद मोटा कर लिया इसको और फिर जैसे मार्केट में आती हैं बिल्कुल वही वाला इमरती का साइज़ आया था और वैसे ही बनकर तैयार हुई थी। तो देखिए चलिए अभी हम क्या करेंगे, डिज़ाइन बनाकर देखेंगे बनती है कि नहीं हमसे। अब हम हलवाई तो है नहीं, तो हमारे रेगुलर ऐसे तो है नहीं कि प्रैक्टिस में है, तो पहले दो चार बैटर में ही हम बनाकर देखेंगे, वेस्ट नहीं होना चाहिए ना, तो इसलिए बैटर में ही हम बनाकर देखेंगे डिज़ाइन। और देखिए कितने परफेक्टली ये बनकर तैयार हो रही हैं। और डिज़ाइन चाहे जैसे भी बन जाए, आपने खुद बनाई है तो वो एक अलग ही फीलिंग होती है, अलग ही मज़ा आता है खाने का और बनाने का। तो यहाँ पे देखिए मैंने घी गरम किया, बहुत हाई फ्लेम नहीं रखनी है, बहुत लो फ्लेम नहीं रखनी है, मीडियम फ्लेम पे हम बनाएंगे। तो घी को ना मीडियम फ्लेम पे ही रखें और फिर इसमें बनाएं। आप चाहो तो तेल भी यूज़ कर सकते हो, तेल में बना सकते हो, बट अब पितरों को भोग लगा रहे हैं तो ऑफ कोर्स घी में ही होना चाहिए। तो बहुत ही टेस्टी सी हमारी जो इमरती हैं वो बनकर तैयार होंगी। एक अलग ही टेस्ट आता है जब आप घी में मिठाई बनाते हो तो। और देखिए बहुत अच्छे से ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो रही हैं, तो ऐसी ही हमें बना लेनी है सारी इमरती की डिज़ाइन और परफेक्टली ये बनकर तैयार हो रही हैं। जैसे जैसे मैं ये फूल बनाते जा रही हूँ वो अपने आप ही साइड होते जा रहे हैं, आप देख रहे हो। और बस सारे जो डिज़ाइन है वो इसी तरीके से प्रिपेयर कर लेंगे और जो इमरती हैं उनको दोनों तरफ से हम सेक लेंगे।
और फिर इसको डालेंगे चाशनी में। तो ज़रूर इसे मतलब बनाकर देखें, बहुत मज़े आते हैं। कुछ भी आप इस तरीके का बनाते हो ना तो बहुत मज़े आते हैं बनाने में भी और सबको खाने में भी बहुत मज़े आते हैं। घर की जो चीज़ें होती है ना वो तो मतलब खाने में एकदम मज़े ही आ जाते हैं। एक अलग ही फीलिंग होती है कि आपने घर पे ये चीज़ बनाई है तो मन में ही अच्छा अच्छा लगता है, तो खाने में तो मज़ा आता ही है। तो इसलिए ज़रूर ये ट्राई करें और मुझे बताएँ आपको कैसी लगी इमरती और कैसा मज़ा आया बनाने में। तो चलिए इस इनको फटाफट से निकाल लेते हैं। बहुत ज़्यादा आपको जलानी नहीं है, ऐसे एकदम आपको खुद को ही पता चल जाएगा कि ये पकी हैं कि नहीं जब आप बनाओगे तब। और बस इनको इस तरीके से निकाल लें और फिर डालेंगे इनको चाशनी में। तो गर्मा गर्म ही हम चाशनी में डालेंगे और जब चाशनी में डालोगे तो ये हल्की सी फूलेंगी तब भी, क्योंकि ये चाशनी पिएँगी। तो फर्स्ट बैच जैसे कि मैंने बोला था कि मैंने थोड़ा सा जो छेद है वो पतला रह गया, इसलिए ये पतली बनी है। बाकी बाद में मैंने जो हमारा पाइपिंग बैग था उसमें थोड़ा सा कट और लगाया तो वो इमरती जो हैं वो मोटी मोटी बनकर तैयार हुई थी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी दिखने में। आप देख सकते हो कितनी प्यारी सी उन पे डिज़ाइन आई है। अब डिज़ाइन चाहे जैसी भी आप बनाओ, आपसे जैसी भी बने अच्छी ही बनेंगी, I am sure. आप ज़रूर इनको ट्राई करना। और देखो जैसी ही चाशनी से निकल रही है ना वो ये और ज़्यादा खूबसूरत हो रही हैं और ज़्यादा इन पे अच्छा एक शाइनिंग आ रही है, कलर आ रहा है। तो देखो कैसी ये टेस्टी सी लग रही हैं। तो चलिए फटाफट से और बना लेते हैं। तो देखो ये वाली मोटी मोटी बन रही हैं क्योंकि मैंने छेद को मोटा <laughs> कर लिया था। तो चलिए फटाफट से ऐसे और बना लेते हैं। बड़े ही मज़ेदार हमारी ये recipe होने वाली है, तो आप ज़रूर इनको ट्राई करना और बताना मुझे आपको कैसी लगी। <laughs> तो ये देखो और भी बनकर ऐसे तैयार हो गई हैं। तो चलिए इनको भी फटाफट से चाशनी में डुबो लेते हैं और जैसे ही ये चाशनी पिएँगी और टेस्टी हो जाएंगी। तो देखो एकदम मज़े आ रहे हैं ना बनाने में। तो ये लीजिए हमारी सारी जो है इमरतियाँ बनकर यहाँ पे तैयार हो गई हैं। तो आप भी ज़रूर इनको बनाओ और खाओ, खिलाओ सबको और भोग भी ज़रूर लगाओ <laughs> और इंजॉय करो। तो आप ज़रूर मुझे बताना कैसा मज़ा आया आपको ये बनाने में। Thank you for watching my video. Like, share and subscribe. Thank you, bye bye.